तो दोस्तों, क्या आपको पता है कि आजकल बहुत से लोग एक नई बीमारी का शिकार बन रहे हैं, जो कि है hearing loss. और वहीं कमाल की बात यह है कि ये प्रॉब्लम नीचे नीचे धीरे धीरे बढ़ती रहती है, जिसका एकदम से पता चलता है और तब तक बहुत देर हो चुकी होती है। दरअसल लाउड वॉइस की वजह से इनर ईयर की छोटी छोटी कोशिकाएं, जिन्हें हेयर सेल भी कहते हैं, वो डैमेज होते चले जाती हैं। और आपको बता दें कि शोर से होने वाली hearing loss का कोई भी इलाज नहीं है, ये परमानेंट प्रॉब्लम है और इरिवर्सिबल है, जो कि इंसानों के इनर ईयर के hearing सेल से कभी भी रीजनरेट नहीं होते हैं। और इस प्रॉब्लम का तब पता चलता है जब तक मोस्टली hearing सेल से डैमेज हो चुके होते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको इस भयानक बात से बचना है तो अपने लाइफ से पाँच मिनट का समय निकाल के इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, क्योंकि हम आपको इसमें बताएंगे कि cause of hearing loss, उनके सॉल्यूशन, वहीं earbuds और headphones में कौन सा यूज करना बेटर है और कैसे इन्हें यूज करना है, क्योंकि ये बातें आपके लिए जानना बेहद जरूरी है। तो दोस्तों चलिए फटाफट से शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहली बात यह है कि साउंड्स को डेसिबल में नापा जाता है और वहीं हमारे कानों के लिए 85 डेसिबल तक सुनना सेफ है। वहीं उसके जितना ऊपर जाएंगे तो कानों के लिए खतरा उतना ही बढ़ता चला जाएगा। अगर हम एग्जाम्पल के लिए बताएं तो जब दो लोग किसी की चुगली करते हैं या फिर फुसफुसा के बातें करते हैं तो वो आवाज़ अप्रॉक्स 20 डेसिबल की होती है।
क्या बात है सर, क्या बात है सर।
जबकि किसी रॉकेट लॉन्च या फिर किसी बंदूक से निकली गोली की आवाज़ करीब 120 से 130 डेसिबल के करीब पहुंच जाती है, जो कि सच में बहुत ज़्यादा है और हमारे कानों के लिए ये तो बिल्कुल भी सेफ नहीं है। अब वहीं दोस्तों इसे कंपेयर करें मोबाइल से तो जब हम earphone से लगा के म्यूजिक की वॉल्यूम को फुल कर देते हैं तो वो लेवल करीब 110 डेसिबल तक पहुंच जाता है। अब इसके रिजल्ट कैसे होंगे इसका अंदाजा आप खुद ही लगा सकते हैं। वो भी इस तरह का loud music अगर आप हर रोज ज़्यादा देर तक सुनेंगे तो इसका आपके कानों पे बहुत बुरा असर होगा, जिससे आपके सुनने की शक्ति धीरे धीरे कम होती चली जाएगी। और ये बात हम आपको पहले ही बता चुके हैं कि hearing loss का कोई भी इलाज नहीं है। इसके अलावा ज़्यादा टाइट earphone से यूज करने से हमारा इनर ईयर बाहरी हवा के कांटेक्ट में नहीं रहता, जिसकी वजह से कानों में इन्फेक्शन के चांस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। साथ ही टाइट earphone से हमारे कानों में भी दर्द हो सकता है। और इसी के साथ अगर आप और के earphone से यूज करते हैं और उनके कानों में किसी तरह का इन्फेक्शन है या कोई बीमारी है तो वो आपको भी लग सकती है। देखो दोस्तों, hearing loss के अलग अलग केस सामने आते जा रहे हैं। किसी को सडनली hearing loss हो जाता है तो किसी को स्लो, वहीं किसी को वॉइस फ्लक्चुएटिंग प्रॉब्लम है, यानी कि कभी तेज आवाज सुनाई देती है तो कभी धीमी आवाज सुनाई देती है, जबकि किसी किसी को हर टाइम एक्स्ट्रा नॉइज सुनाई देती है। वहीं दोस्तों इसके होने का शुरुआती कारण ये बताया जाता है कि आपको मक्खी के भिनभिनाने जैसी आवाज सुनाई देती है, वो भी बिना किसी मतलब के। और कई बार ये प्रॉब्लम hearing loss से भी कहीं ज्यादा हो सकती है। अब दोस्तों इससे बचने के लिए आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है।
देखिए, सबसे पहला और इम्पोर्टेंट पॉइंट जो है वो ये है कि loud music for long duration. अगर आप ज़्यादा तेज आवाज़ में फुल वॉल्यूम में चार से पाँच घंटे से भी ज़्यादा गाने सुनते हैं तो ये नुकसान का सबसे बड़ा कारण है। और मान लीजिए अगर आपको लंबे समय तक गाने ही सुनने हैं तो अपने मोबाइल की वॉल्यूम को साठ परसेंट तक ही रखें, जिससे साउंड लेवल पचहत्तर से अस्सी परसेंट तक ही रहेगा, जो कि सेफ है। मतलब कि आपके मोबाइल में जो वॉल्यूम बार है वो दस स्टेप्स में घटता और बढ़ता है, तो इसको छह तक ही रखें, यानी कि सिक्सटी परसेंट तक। अगला पॉइंट ये है कि बेस्ट स्टीरियो इफेक्ट के तरीके अपनाएं, जिससे कि ज़्यादा तेज आवाज़ ना करनी पड़े और ईयरफोन के राइट को राइट में और लेफ्ट को लेफ्ट कान में ही लगाएं। इसके अलावा इक्वलाइजर को सेट रखें और बेस्ट क्वालिटी का म्यूजिक ही सुनें, ताकि वोकल से आपको क्लियर सुनाई दे और ज़्यादा तेज आवाज़ करने की जरूरत ना पड़े। वहीं कुछ लोग एक और गलती करते हैं कि रात को ईयरफोन लगा के गाने सुनते सुनते ही सो जाते हैं और सारी रात वो कानों में बजते रहते हैं, तो इसके लिए आप म्यूजिक स्टॉप टाइमर का यूज करें। वहीं आईफोन और आईपैड में तो ऑलरेडी ये फीचर आता है, वहीं एंड्रॉइड यूजर किसी भी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। अब दोस्तों सबसे कॉम्प्लिकेटेड सवाल आता है कि headphones और earbuds लाइक earphones में से कौन सा हमारे कानों के लिए बेस्ट होता है। वैसे तो सभी को ईयरफोन से ही कह दिया जाता है, तो इनमें से किसका यूज करना ज्यादा बेटर है। देखो दोस्तों, जो earbuds होते हैं वो बाहर की नॉइज को ठीक से ब्लॉक नहीं कर पाते हैं, तो इसकी वजह से हमें आवाज को और तेज करना पड़ता है और तेज आवाज से जो भी नुकसान होते हैं उनके बारे में तो आप जान ही चुके हैं। अब इस केस में अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो नॉइज कैंसिलेशन वाले earbuds का यूज करें, क्योंकि ये बाहर के नॉइज को कम कर देते हैं, जिससे कि वॉल्यूम कम रखने पर भी हमको सही साउंड क्वालिटी का मजा आता है। लाइक जो एप्पल के लेटेस्ट earbuds हैं या फिर किसी भी दूसरी कंपनी के earbuds हैं, अगर आपको नॉइज कैंसिलेशन का फीचर मिलता है तो आप उन्हें ही परचेज करें। इसके अलावा दोस्तों earbuds headphones के बजाय कानों में अंदर तक फिट हो जाते हैं, तो अगर हम मोबाइल के वॉल्यूम का सेम लेवल भी रखें तो earbuds लगाने पर हमको headphones के बजाय 9 डेसिबल तक की ज़्यादा आवाज़ सुनाई देती है। मतलब कि उतनी ही आवाज़ रखने पर earbuds में हमको 9 डेसिबल तक ज़्यादा आवाज़ सुनाई देगी। इसका मतलब वो नुकसान भी ज़्यादा करेगी। और हाँ, साउंड क्वालिटी की अगर बात करें तो स्पेशली जो बेस होता है वो हमेशा headphones में ज़्यादा होता है। साथ ही headphones पहनने में कंफर्ट होते हैं, जिससे कानों में दर्द भी नहीं होता है। वहीं दोस्तों आपने देखा होगा म्यूजिक कंपोजर वगैरह हमेशा headphones का ही यूज करते हैं। जिन लोगों को अभी तक हमारी बात मजाक लग रही है वो इस बात को सोच सकते हैं कि रेलवे ट्रैक पर कुचले जाने वाले लोगों ने मोबाइल में कितनी तेज आवाज कर रखी होगी कि उनको ट्रेन का हॉर्न भी नहीं सुनाई दिया, जिसकी वजह से उन्हें जिंदगी से हाथ धोना पड़ा। तो यार आप अपने शरीर की अहम इंद्रियों में से एक यानी कि सुनने की शक्ति अपने कानों का ध्यान रखें और साउंड को लिमिट में सेट करके सुने। दोस्तों जिंदगी दोबारा नहीं मिलती, इसलिए सेफ रहें और अपना ख्याल रखें। तो दोस्तों आज के लिए वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और साथ में चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।